हेलो दोस्तों, आज शेयर करने वाली हूँ मैं आपके साथ थ्री टाइप्स की लंच बॉक्स या टिफ़िन में बनने वाली सब्ज़ी की रेसिपी। बहुत ईजी है बनाना और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो सबसे पहले हम बनाने वाले हैं आलू मटर की सब्ज़ी। तो यहाँ पे सबसे पहले कढ़ाई को रख दिया गर्म होने के लिए, उसमें डाल दिया मस्टर्ड ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म हुआ, मैंने एक चम्मच यहाँ पे जीरा ऐड किया है, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे राई ऐड कर दी थी। राई का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है सब्ज़ी में, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उसके बाद एक मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, इसको बारीक चॉप कर लिया था और यहाँ पर मैंने हरी मिर्ची ली थी, दो से तीन हरी मिर्ची ली थी, इनको भी बारीक चॉप करके ऐड कर दी है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो स्पाइसी उसी हिसाब से रखिएगा जिस हिसाब से आपके बच्चे खाते हैं। प्याज और हरी मिर्ची को अच्छे से भूनने के बाद यहाँ पे मैंने एक टमाटर ऐड कर दिया था, बड़े साइज़ का टमाटर था, इसको रफली चॉप कर लिया था और इसको भी इसमें ऐड कर दिया है। साथ ही मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी तो एक चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है, नमक आप टेस्ट के अनुसार ऐड करिएगा, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है, साथ ही आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है। जैसे कि मैंने बताया आपको, हरी मिर्ची आप उसी हिसाब से ऐड करिएगा, लाल मिर्ची और हरी मिर्ची जिस हिसाब से आपके बच्चा तीखापन खाते हों। तो मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे मैंने एक कटोरी के करीब मटर ले ली थी। ये बिल्कुल भी बॉईल की हुई मटर नहीं है, जो नॉर्मल मटर आती है वही मैंने ली थी और वो भी इसमें ऐड कर दूँगी। इसके बाद यहाँ पे मटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे मटर को अच्छे से पकाने के लिए और मसालों को अच्छे से भूनने के लिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। अगर आप चाहो तो पानी ऐड नहीं करना चाहते हो बिल्कुल मत करिएगा, इसी तरह से भून सकते हो, बस मसाला कढ़ाई में लगना नहीं चाहिए, नहीं तो इसका टेस्ट बिगड़ जाता है। दो से तीन चम्मच पानी ऐड करने के बाद यहाँ पे मैं मसाले को अच्छे से भूनूंगी और इस तरीके से अच्छे से भूनते हुए मेरी मटर अच्छे से पक चुकी थी, मसाला भी अच्छे से भुन चुका था। तो यहाँ पे मैंने बॉयल आलू ले लिए थे, यहाँ पे दो तीन से चार मैंने बॉयल आलू लिए थे मीडियम साइज़ के, इनको रफली मैंने बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया था, क्योंकि छोटे पीसेस में कट करेंगे तो ये आ, मटर के साथ ही अच्छे से उसी में मिक्स हो जाएँगे, जब उसकी अच्छे नहीं लगते। तो मैंने इस तरीके से बड़े साइज़ में इसको कट कर लिया था, आप अपने हिसाब से साइज़ रख सकते हो। मसाले में अच्छे से मटर और आलू को अच्छे से मिक्स कर देंगे कि सारे मसाले की कोटिंग इनके ऊपर अच्छे से आ जाए। अब यहाँ पे इसको दो से तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे, इससे सारे मसाले का जो फ्लेवर है वो इस सब्जी में अच्छे से आ जाए और सब्जी का टेस्ट दो गुना बढ़ जाए। दो से तीन मिनट हो चुके थे, इसको मैंने फिर से आ, आ, हटा दिया था। और इसके बाद यहाँ पर मैंने थोड़ा सा आधा चम्मच के करीब चाट मसाला ऐड किया है। चाट मसाला ना हो तो आप अमचूर पाउडर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की है और आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर गरम मसाला ऐड किया था। और इन तीनों चीज़ों को फिर से अच्छे से हम मिला देंगे। अगर आपके पास चाट मसाला और अमचूर पाउडर नहीं है तो यहाँ पर आप एक नींबू का रस ले सकते हो और वो भी इसमें ऐड कर दीजिएगा। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत अच्छी टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी। और ये फटाफट से बन के तैयार हो चुकी थी, इसको सर्व कर दिया है प्लेट में। आप पूड़ी पराठे जैसे भी खाना चाहो खा सकते हो। अब चलते हैं यहाँ पे मैं अपनी दूसरी रेसिपी के पास। तो यहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ चटपटे आलू की सब्ज़ी। फटाफट से बन के तैयार हो जाती है और सबको ही फेवरेट लगेगी अगर आप इस तरीके से बना के देंगे। तो सबसे पहले इसके लिए हम मसाला तैयार करते हैं और इस मसाले को आप एयर टाइट डिब्बे में कई हफ्तों तक स्टोर करके भी रख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने मसाले के लिए मैंने एक चम्मच के करीब जीरा लिया था, एक बड़े चम्मच, दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे साबुत धनिया लिया था और एक बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे राई ली थी और आठ से दस मैंने यहाँ पे काली मिर्ची ले ली है और आधा ही चम्मच मैंने यहाँ पे आ, मेथी ली थी। मेथी की मात्रा मैंने कम रखी है क्योंकि वो कड़वी सी होती है और कड़वापन ना आए इसलिए मैंने मेथी की मात्रा यहाँ पे कम रखी है। और इस मसाले को हम मीडियम फ्लेम पर बिल्कुल ही आराम से भूनेंगे और जिस तरीके से ये भुन जाएगा मसाला तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और जिस तरीके से आपको मसाला देखिए यहाँ पे मसाला अच्छे से भुन चुका है, दो से तीन मिनट लगते हैं अच्छे से भुन के तैयार हो जाता है। मसाला भुनने के बाद मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया था और लास्ट में यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब ही कसूरी मेथी को ऐड कर दिया है। कसूरी मेथी का टेस्ट और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है सब्जी में। मसाले को अच्छे से ठंडा करना है, ठंडे करने के बाद इसको मिक्सी जार में डाल के अच्छे से बिल्कुल महीन पेस्ट इसका बना लेना है। पाउडर यहाँ पे देखिए बिल्कुल एकदम महीन सा पाउडर बन के तैयार हो चुका है। अब चलते हैं हम फिर से वही पैन लिया है मैंने और इसमें डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल। यहाँ पे आप कोई भी ऑयल यूज कर सकते हो जो कि आप अपने खाने में इस्तेमाल करते हो। मस्टर्ड ऑयल जैसे ही गर्म हुआ मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बारीक आठ से दस कलियाँ ली थी लहसुन की, इनको बारीक चॉप कर लिया था वो इसमें ऐड कर दिया है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो इसको स्किप कर सकते हो, लहसुन की जगह आप अदरक का पेस्ट भी ऐड कर सकते हो। लहसुन के अच्छे से भूनना है यहाँ पे और यहाँ पे दो से तीन मैंने साबुत लाल मिर्ची ऐड कर दी थी। अब जो हमारे बॉयल आलू हैं यहाँ पे तीन से चार मैंने मीडियम साइज़ के बॉयल आलू लिए थे और इनको इस तरीके से बड़े पीसेस में कट कर लिया था रफली और इनको भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। सारे आलूओं को ऐड करने के बाद एक बार अच्छे से हम जो हमने लहसुन के पेस्ट यहाँ पे लहसुन डाला हुआ था उसमें थोड़ा सा हम इसको अच्छे से चला लेंगे। एक मिनट तक इसको अच्छे से चलाने के बाद यहाँ पे जो हमने अपने मसा, मसाले भुने हुए थे उनका पाउडर अच्छे से बारीक चॉप कर बारीक बना लिया था पाउडर, वो इसमें ऐड कर देंगे। लेकिन उससे पहले मैंने यहाँ पर नमक ऐड किया, नमक आप टेस्ट के अनुसार ऐड करिएगा और थोड़ा सा मैंने लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है और इन दोनों चीज़ों को भी हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
जिससे नमक और जो लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है वो आलू में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को बिल्कुल ही धीमा रखना है, हाई नहीं रखना है। उसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया था वो आप अपने टेस्ट के अनुसार एक या दो चम्मच जितना भी ऐड करना चाहते हो ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो पाउडर बनाया हुआ था दो चम्मच के करीब मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इनको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। लास्ट में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नींबू का रस डाल दिया था, इससे टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। अगर आपके पास नींबू ना हो तो चाट मसाला या अमचूर पाउडर भी आप इसमें ऐड कर सकते हो, लेकिन कोशिश करिएगा आप इसमें नींबू का रस ही डालिएगा, इससे टेस्ट दो गुना बढ़ जाएगा। और इनको नींबू का रस डालने के बाद इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे सारे मसालों का फ्लेवर और नींबू का जो रस डाला है उसका खट्टापन सारे सब्जी में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये सब्जी भी बहुत टेस्टी लगती है। एक बार आप मसाला तैयार कर लीजिएगा, इसको हफ्ते तक आप चला सकते हो, एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके रख सकते हो। और फटाफट से बनने वाली सब्जी है पूड़ी, पराठे या फिर आप दाल चावल रोटी जैसे भी खाना चाहते हो उसके साथ इस सब्जी को खा सकते हो। बहुत टेस्टी लगती है, बहुत ईजी है इसको बनाना, बच्चों को भी पसंद आएगी। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा इस रेसिपी को। और बच्चों के लंच बॉक्स में या बड़ों के लंच बॉक्स में आप पैक करके दोगे तो उनको भी खाने का टेस्ट दो गुना बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से मेरी ये वाली सेकंड रेसिपी भी बनके तैयार हो गई है, इसको भी ज़रूर ट्राई करिएगा। और आपको मेरी इन तीनों रेसिपी में से जो भी रेसिपी पसंद आए वो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लास्ट में मैंने इसको सर्व किया है थोड़ी सी हरी मिर्ची से, आप धनिया भी डाल सकते हो इसमें, और अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो हरी मिर्ची टोटली स्किप कर सकते हो। अब चलते हैं थर्ड रेसिपी के साथ। बहुत ही इजी है इसको भी बनाना। तो यहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ आलू गोभी और मटर की सब्ज़ी, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है, यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच के करीब ऑयल ले लिया है। कढ़ाई को ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया था, तो ये कढ़ाई भी हमारी अच्छे से गर्म हो चुकी है। तो इसमें डालने वाली हूँ दो मैं तेज पत्ते और यहाँ पे थोड़ा सा मैं एक चम्मच के करीब साबुत धनिया ऐड कर दूँगी। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है सब्जी में। उसके बाद एक चम्मच मैंने यहाँ पे जीरा ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से पकने के बाद यहाँ पर मैंने एक प्याज ली थी, इनको अच्छे से लंबा चॉप कर लिया था। साथ ही मैंने ये आधा अदरक का टुकड़ा लिया था, इसको कद्दूकस कर लिया था और इन दोनों चीज़ों को इसमें ऐड कर दूँगी। और प्याज को यहाँ पे हमें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है और इसी तरह से गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए हमें अच्छे से भूनना है, जिससे हमारा जो अदरक है ना वो भी अच्छे से भुन जाएगा। इसलिए अदरक भी प्याज के साथ ही आप ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो साबुत लाल मिर्च ली थी, वो भी इसमें ऐड कर दिए हैं। अब यहाँ पे हम मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच डाल दिया है लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है और आधा ही चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है। नमक आप टेस्ट के अनुसार ऐड करिएगा। मिर्ची की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकती हो। और यहाँ पे हमें अपने मसाले को अच्छे से भूनना है, लेकिन मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया, इससे मसाला अच्छे से भुन जाएगा और कढ़ाई में ये नीचे लगेगा भी नहीं। मसाला जितने अच्छे से भुनता है उतना ही सब्ज़ी का टेस्ट दोगुना बढ़ जाता है। तो यहाँ पे सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया और मसाला हमारा अच्छे से भुन के तैयार हो गया है। इसने ऑयल भी छोड़ दिया है। मसाला दो मिनट में भुन के तैयार हो गया था। यहाँ पर मेरे पास मटर रखी हुई थी तो मैंने इसमें मटर ऐड कर दी है। साथ ही मैंने यहाँ पे ये एक टमाटर लिया था और इसको लंबा चॉप कर लिया था, वो भी इसमें ऐड कर दूँगी। उसके बाद इन दोनों चीज़ों को भी अच्छे से पकाना है। मटर मैंने बॉईल नहीं की थी, ऐसे ही मैंने इसमें ऐड कर दी है। अब इसको दो से तीन मिनट तक हम कवर करके पकाएँगे, इससे हमारे टमाटर और मटर है वो अच्छे से पक जाएँगे। उसके यहाँ पे टमाटर देखिए मेरे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और बाकी के जो आ, बचे हुए हैं वो हमारे सब्ज़ी के साथ पक जाएँगे। अब यहाँ पे मैंने जो गोभी ली थी गोभी को ऐड कर दिया है। इसको बड़े पीसेस में कट किया है मैंने छोटे पीसेस में कट नहीं किया है। गोभी आ, मैंने एक गोभी ली थी यहाँ पे मीडियम साइज़ साइज़ की ली थी और यहाँ पे दो आलू लिए थे मैंने मीडियम साइज़ के इनको इस तरीके से रफली चॉप कर लिया था मैंने। इसमें ऐड कर दिया था। अब सारे मसालों को हम गोभी और आलू में अच्छे से मिक्स कर देंगे, जिससे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँगे तो इनका सभी मसालों का फ्लेवर गोभी आलू में अच्छे से आ जाएगा। अब यहाँ पे इसको अच्छे से कवर करके हमें पकाना है। तो यहाँ पे पाँच जब तक पकाना है, जब तक कि सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक के तैयार ना हो जाए। और देखिए यहाँ पे गोभी आलू जो है हमारे अच्छे से पक चुके हैं। और लास्ट में यहाँ पे डालने वाली हूँ थोड़ी सी कसूरी मेथी और थोड़ा सा चाट मसाला डाला है, आधा चम्मच के करीब, और आधा ही चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला ऐड कर दिया है। यहाँ पर जो भी मसाले आप नहीं खाते हो उसको स्किप कर सकते हो। इस सारे मसालों को अच्छे से एक बार और मिक्स कर लेंगे, सारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से आ जाएगा। और इस तरीके से हमारी गोभी आलू की जो मटर की सब्ज़ी है फटाफट से बन के तैयार हो गई है। यहाँ पे आपको इस सीज़न में मटर नहीं मिलेंगी तो आपको जो सफ़ल मटर आती है उसका यूज़ कर सकते हो। ये आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगी। लास्ट में मैंने इसमें धनिया पत्ती ऐड कर दी है। धनिया के फ्लेवर से और खुशबू से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरीके से मैंने आपके सामने तीनों रेसिपी रखी है tiffin box की। मैं या Lunch Box में आप बना कर दे सकते हो, बहुत टेस्टी बनती है। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरे तीनों रेसिपी में से सबसे अच्छी कौन सी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय।